हे गाइस, कैसे हैं आप? I hope कि आप सभी अच्छे होंगे। सो गाइस, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं how to change hotspot setting. So guys, आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि आप अपने डिवाइस में किस तरीके से Hotspot Setting चेंज कर सकते हैं, हॉटस्पॉट पर password को कैसे चेंज कर सकते हैं, या फिर अगर बहुत सारे लोग आपका डाटा कनेक्ट कर लेते हैं एकदम से तो वो कैसे सेटिंग चेंज कर पाएंगे, आपका डाटा ज़्यादा कोई भी खर्च ना कर पाए। So guys, without any waste time let's go start video. So guys, मैं आपको यहाँ पर बताने वाला हूँ किस तरीके से आप यहाँ पर, जैसे कि अगर आपने हॉटस्पॉट को ऑन किया और बहुत सारे लोग ने कनेक्ट कर लिया, एक को password बताया, बहुत सारे लोग कनेक्ट कर लिए, तो वो कैसे आप यहाँ पर सेटिंग चेंज कर पाएंगे। सिर्फ एक ही बंदा कनेक्ट कर पाएगा या सिर्फ दो ही बंदे यहाँ पर आपके वाईफाई को, हॉटस्पॉट को यूज कर पाएंगे। ओके, तो इसके लिए आपको सबसे पहले यहाँ पर नोटिफिकेशन बार में जाना है, एक बार और स्वाइप कर देना है और यहाँ पर आपको हॉटस्पॉट मिल जाता है। सबसे पहले आपको इसे ऑन करना है या फिर इस पर प्रेस करके रखना है। ओके, प्रेस करके रखने के बाद यहाँ से इसे मोर के ऑप्शन पे जाना है और यहाँ पर आपको Hotspot Setting मिल जाती है, तो इस पर क्लिक करना है और यहाँ पर आप अपना हॉटस्पॉट का नाम चेंज कर सकते हैं। तो ये password है, आप इसे थोड़ा सा टफ भी कर सकते हैं या फिर जैसे अगर आपको लगे इजी है तो थोड़ा टफ कर सकते हैं और टफ है तो थोड़ा इजी कर सकते हैं। ओके ओके इसे कर देना है ऐसे और यहाँ पर आपको जाना है कनेक्शन मैनेजमेंट पर। ओके, इस पर क्लिक करना है। यहाँ पर डिवाइस कनेक्शन लिमिट, कनेक्शन लिमिट दस हो रखी है। ओके, टेन हो रखी है। तो अगर आपने हॉटस्पॉट को ऑन किया तो दस लोग कनेक्ट कर सकते हैं और आपका डाटा फुल कर सकते हैं एक ही मिनट में। ओके, तो यहाँ पर आपको एक या दो करने कर देना है, तो यहाँ पर दो कर देते हैं और कंफर्म कर देते हैं। ओके, और यहाँ पर डाटा यूजेस लिमिट, इस पर क्लिक करना है और वो भी लोग कितना डाटा यूज कर सकते हैं आपका, यहाँ पर इस तरीके से वो एम बी लगा सकते हैं आप, जैसे कि दो सौ एम बी की यहाँ पर आप लिमिट लगा सकते हैं। दो सौ एम बी लगा दी, ओके कर देना है। तो यहाँ पर दो सौ एम बी से ज़्यादा यहाँ पर ये कोई भी डाटा आपका यूज नहीं कर पाएगा। और मेरे हिसाब से तो एक ही रखना, क्योंकि एक ही बंदे को डाटा देना होता है। दो लोगों को अगर देना है तो पहले एक कर ले, उसके बाद दूसरा। ओके, इस तरीके से आप यहाँ पर ये सेटिंग चेंज कर पाएंगे। उसके बाद यहाँ पर आप इसे ऑन करके रखें। इससे क्या होता है, अगर दस मिनट तक वाईफाई कनेक्ट नहीं हो रहा है तो यहाँ पर ये ऑटोमेटिकली आपका हॉटस्पॉट ऑन हो जाता है, सॉरी ऑफ हो जाता है। Okay, so guys, I hope कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। तो आज की इस वीडियो में इतना ही दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ।